Hello friends, good evening, welcome in online agriculture e platform. Student, कुछ टाइम पहले UKSSSC यानी उत्तराखंड में एक ganna paryavekshak यानी शुगर cane supervisor की कुछ पोस्टें आई थी और जो विज्ञप्ति जारी हुई थी उसके अंदर सिलेबस डिस्क्राइब नहीं किया गया था, सिलेबस नहीं बताया गया था और न ही प्रॉपर एग्जाम पैटर्न बताया गया था। और स्टूडेंट का अनुमान था कि पिछली बार की तरह एग्जाम हो सकता है, लेकिन UKSSSC exam pattern change कर रहा है। आपने देखा होगा पीछे डब्ल्यू की वैकेंसी आई थी, उसके अंदर भी एग्जाम पैटर्न है वो चेंज किया था, प्लस सिलेबस भी उन्होंने कुछ मॉडिफाई किया था। तो कुछ ऐसा ही शुगर cane supervisor की जो पोस्ट है और उसके साथ जो अन्य पोस्टें आई हुई है उनके अंदर भी कुछ सेम ऐसा ही हुआ है, यानी यहाँ पर थोड़ा सिलेबस भी चेंज किया गया है, थोड़ा लेंथी हो गया है सिलेबस, थोड़ा साइंस बेस्ड है वो ज्यादा हो गया है। अब इसमें जीके हिंदी जैसा कोई पार्ट नहीं है, पूरे का पूरा साइंस बेस्ड है वो सिलेबस है। तो अब क्या है, UKSSSC ने सिलेबस भी जारी कर दिया है और एग्जाम पैटर्न है वो भी इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है। तो आज के इस सेशन में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो ganna paryavekshak है और उसके साथ में कुछ डेयरी डिपार्टमेंट और अन्य डिपार्टमेंट में जो आई हुई पोस्टें हैं उनका सिलेबस क्या रहने वाला है, एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है और इस कॉम्प्लिकेटेड सिलेबस की वो तैयारी कहां से करेंगे और किस तरह की अपनी स्ट्रेटजी बना के चलेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, आज हम बात करते हैं सबसे पहले आ, सिलेबस की। लेकिन सिलेबस से पहले मैं बताना चाहूंगा, इंडिया का सबसे बड़ा agriculture का e platform online agriculture e platform पर यह कोर्स स्टार्ट हो चुका है और 5 फरवरी से इसमें क्लासें रेगुलर स्टार्ट हो जाएगी, जिसके अंदर आपको लाइव क्लास भी मिलेगी, जिसके अंदर आपको वही क्लासें रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिलेगी टिल एग्जाम तक। उसके अलावा आपको प्रैक्टिस सेट भी मिलेंगे और उसके अलावा आपको स्टडी मटेरियल भी मिलेगा। और ये कोर्स आप एक्सेस कर सकते हैं online agriculture एप्लीकेशन पे और ये वेबसाइट भी है, आप वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। कोर्स का प्राइस है वो सिक्स थाउजेंड रुपीज है और जो बैच है वो 5 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। और अगर आप इससे संबंधित इससे संबंधित और ज्यादा जानकारी जुटाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। कॉल का रिप्लाई नहीं मिलता है तो व्हाट्सअप डाल के छोड़िए, आपको कॉल कर लिया जाएगा और आपको सबसे बेहतरीन तरीके से सिलेबस करवाते हुए आपकी सफलता को यहां पर सुनिश्चित किया जाता है। तो चलें सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं यहां सिलेबस को लेकर और एग्जाम के पैटर्न को लेकर। सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। अगर हम एग्जाम पैटर्न की बात करें, इन वैकेंसीज के लिए योग्यता वगैरह क्या थी वो मैंने पहले ही बता दी थी और उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूं ताकि आप उस वीडियो से कोई इस आ, सेशन के अंदर डाउट समझें कि योग्यता नहीं बताई गई, कौन एलिजिबल है वो नहीं बताया गया और संबंधित जानकारी नहीं दी गई, तो आप उस वीडियो से वो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
और उसके अलावा जो ये पीडीएफ मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूं, ये पीडीएफ आप online agriculture Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है? Online agriculture Telegram channel. वहां पर आपको ये पीडीएफ है वो मिल जाएगा। देखिए स्टूडेंट, गन्ना पर्यवेक्षक और उसके साथ आए हुए जितने भी पद है उनका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है। इसमें क्या होगा, एक तो होगा पार्ट फर्स्ट, पार्ट ए बोल देते हैं जिसको अपने क्या बोल देते हैं, पार्ट ए बोल देते हैं। एक तो होगा पार्ट ए जिसमें आएंगे थर्टी क्वेश्चन। कितने क्वेश्चन आएंगे? Thirty question. जितनी भी पोस्ट है उन सब के लिए कॉमन एग्जाम रहेगा, बिल्कुल कॉमन रहेगा। थर्टी क्वेश्चन बिल्कुल एक जैसे होंगे, थर्टी क्वेश्चन का एक जैसा सिलेबस, एक जैसे ही क्वेश्चन होंगे। तीस क्वेश्चन है, तीस नंबर के ही क्वेश्चन है, ठीक है। तीस क्वेश्चन है और कितने नंबर के हैं? तीस क्वेश्चन। किसी भी आप पद के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपको ये तीस क्वेश्चन वाले जो सिलेबस है उसकी तैयारी करनी पड़ेगी ही, कोई इलाज नहीं है आपके पास। और इन तीस क्वेश्चन के लिए क्या सिलेबस रहने वाला है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। उसके बाद अगर हम बात करें part second, part B, part B को इन्होंने क्या कर दिया, दो भागों में डिवाइड कर दिया। पार्ट को, पार्ट बी को भी इन्होंने दो भागों में डिवाइड कर दिया, फर्स्ट और सेकंड के अंदर, ठीक है। फर्स्ट जो है वो agriculture डेयरी बेस्ड है, डेयरी डिप्लोमा बेस्ड है, ठीक है। और सेकंड है वो क्या है, पूरे का पूरा साइंस बेस्ड है। अब क्या है, जो स्टूडेंट जिस तरह का उसका क्वालिफिकेशन है उस हिसाब से वो क्या कर सकता है, इन दोनों में से एक पार्ट को चुन सकता है, ठीक है। इन दोनों में से वो कोई सा भी चुन सकता है, उसकी इच्छा है। ऐसा नहीं है कि ये फर्स्ट वाला agriculture वाला फर्स्ट चुन सकता है, सेकंड नहीं चुन सकता, सेकंड भी चुन सकता है, ठीक है, फर्स्ट भी चुन सकता है, लेकिन दोनों में से एक ही लेना है। और इनमें से क्वेश्चन कितने होंगे, सत्तर सत्तर, यानी तीस क्वेश्चन आपके पार्ट ए के होंगे और सत्तर क्वेश्चन पार्ट बी के होंगे। इन दोनों में से आपको एक ही चुनना है, इन दोनों में से आपको एक ही चुनना है। तो तीस क्वेश्चन पार्ट ए से आ जाएंगे आपके और सत्तर क्वेश्चन किससे आएंगे, पार्ट बी से आएंगे। टोटल क्वेश्चन आपके कितने आएंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे। और कितने नंबर के होंगे, सौ नंबर के होंगे। और इस एग्जाम को करने के लिए आपके पास टाइम होंगे एक सौ बीस मिनट, यानी आपके पास पूरे के पूरे दो घंटे रहने वाले हैं, ठीक है। अब सौ नंबर का पेपर है, एक सही करोगे तो एक नंबर मिलेगा आपको। एक क्वेश्चन आपने गलत कर दिया तो वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है, यानी एक क्वेश्चन गलत करने पर आपका नंबर कटेगा जीरो पॉइंट दो पांच। कितना नंबर कटेगा आपका, जीरो पॉइंट दो पांच नंबर है वो कटेगा। यह रहेगा एग्जाम पैटर्न। अब हम बात करते हैं कि सिलेबस क्या है। सबसे पहले तो हम कॉमन सिलेबस की बात करें। किसी भी पद के लिए आप इस विज्ञप्ति में, ये जो विज्ञप्ति थी एडवर्टाइजमेंट नंबर 47 जो थी, उसके अंदर जो भी पद आए, इसमें सबसे ज्यादा पद आए हैं शुगर cane supervisor के, है ना, गन्ना पर्यवेक्षक के। तो इसके लिए जो फर्स्ट पेपर रहेगा उसमें सिलेबस क्या रहेगा, बहुत सारा सिलेबस रहने वाला है जो कॉमन ही है ना। इसमें एक तो इन्वायरमेंट साइंस होगी। इन्वायरमेंट साइंस में आपके पॉल्यूशन का पार्ट रहेगा, चाहे उसमें सॉइल पॉल्यूशन है यानी मृदा प्रदूषण है, एयर पॉल्यूशन है, वाटर पॉल्यूशन है, उसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग है, उसके अलावा ग्रीन हाउस इफेक्ट है, उसके अलावा जो पॉल्यूटेंट होते हैं बायोडिग्रेडेबल, नॉन डिग्रेडेबल यानी जो अपघटित होने वाले जो प्रदूषक है, नहीं होने वाले प्रदूषक है, वो सब। उसके अलावा बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता, इसकी जरूरत क्यों है, इसको हम किस तरह से कंजर्व कर सकते हैं, सुरक्षित कर सकते हैं, उसकी विधियां क्या है। उसके अलावा रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल जो एनर्जी सोर्स है यानी ऊर्जा के नवीनीकृत या फिर खत्म होने वाले संसाधन है, वो भी पार्ट रहेगा। उसके अलावा जो मॉडर्न agriculture हो रही है आज के समय, आधुनिक खेती जो हो रही है, उसका इन्वायरमेंट पे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, पहला तो ये रहेगा। दूसरा रहेगा पूरा केमिस्ट्री का बेसिक, जिसमें state of matter and classification रहेगा। उसके अलावा osmosis, diffusion, solution, atomic theory, atomic structure, discovery of electron, proton, neutron, उसके अलावा एटॉमिक नंबर है, इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन इन ऑर्डर है, पीएच स्केल है, ये सब केमिस्ट्री का बेसिक पार्ट इसमें रहेगा। उसके बाद तीसरा जो पार्ट है, एक तो साइटोलॉजी का पूरा पार्ट रहेगा, यानी सेल, सेल के ऑर्गन्स है वो, यानी कोशिका, कोशिका है, कोशिका के कोशिकांग है, सेल डिवीजन है यानी कोशिका विभाजन है, ये सारे का सारा पार्ट इसके अंदर रहने वाला है, ठीक है। उसके अलावा सेल साइकिल वगैरह भी है। उसके अलावा प्लांट टिश्यू के बारे में भी रहने वाला है। उसके अलावा इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे वायरस है, बैक्टीरिया है, फंगस है, साइनोबैक्टीरिया है, उनके क्या फीचर है, कैसी संरचनाएं हैं, ठीक है, उनका क्या महत्व है। उसके अलावा पौधे के अंदर रूट, स्टेम या प्लांट की मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी से संबंधित है। उसके अलावा agriculture का सेक्शन रहेगा, जिसमें एक तो agriculture में जितनी भी क्रांतियां हुई है, रिवॉल्यूशन हुए हैं, उनके बारे में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जितने भी सेंट्रल agriculture इंस्टीट्यूट है यानी भारत में जितने भी agriculture इंस्टीट्यूट है उनके बारे में पूछा जा सकता है। उसके अलावा इसमें बायोकेमिस्ट्री भी है। बायोकेमिस्ट्री में जैसे कार्बोहाइड्रेट यानी जैव रसायन, कार्बोहाइड्रेट है, एमिनो एसिड है, फैट है, लिपिड है, ये भी रहेगा, विटामिन है, उसके अलावा बैलेंस डाइट वगैरह भी इसमें रहने वाली है। नेक्स्ट अगला जो है वो है फिजिक्स का बेसिक पार्ट रहेगा, जो आप 11th 12th में देखते हैं। डायमेंशन है, उसके अलावा मेजरमेंट्स है, उसके अलावा स्केलर्स है, वेक्टर क्वांटिटीज है, फोर्स है, वर्क है, एनर्जी है, पावर है, मोशन है। मोशन जितने भी प्रकार के हैं, सर्कुलर मोशन है, फ्रैक्शन है, लॉ ऑफ मोशन है, उसके अलावा लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है, उसके अलावा सिंपल पेंडुलम है, acceleration due to the gravity है, उसके अलावा transverse and the longitude waves है, वेव मोशंस है, टाइप ऑफ मैकेनिकल्स वेव है। ये आपका पार्ट फर्स्ट का है, कुछ भी नहीं छोड़ा इन्होंने, सब कुछ शामिल कर दिया। जैसे आईएएस का सिलेबस दे रहे हैं ना, तो इतने सिलेबस की आपको तैयारी तो ये तो करनी है सभी को फर्स्ट पेपर के लिए। अब बात बची पार्ट बी की, कौन से की, पार्ट बी को। पार्ट बी में दो पार्ट है, जिसमें से एक चुनना है, जो आपका मन करे वो चुन सकते हो आप, ठीक है। एक जो पार्ट है वो तो क्या है, agriculture बेस्ड है, उसके साथ साथ जो अपने फूड प्रोसेसिंग का और डेयरी का डिप्लोमा है उसके बेस्ड होता है, ठीक है। तो फूड प्रोसेसिंग का डिप्लोमा है उसके बेस्ड है। agriculture वाले बच्चे इसी को चुनना चाहिए और इसी में फायदा है, इसी को चुनने के अंदर फायदा है। पार्ट B में दो पार्ट है, मैं सबसे पहले पार्ट फर्स्ट की बात कर रहा हूं और जो agriculture के स्टूडेंट है उनको यही चुनना चाहिए। इसमें इन्होंने कई यूनिट दे रखी है, तो फर्स्ट यूनिट के अंदर इन्होंने क्या दे रखा है, agriculture का इंट्रोडक्शन क्या है, उसका स्कोप क्या है, भारत की इकोनॉमी में उसके क्या रोल है, उसके अलावा जो खाद्य सुरक्षा है भारत के अंदर उसका क्या रोल है, थोड़ा बहुत उत्तराखंड की जो इकोनॉमी है उसके अंदर क्या रोल है, उसके अलावा जो फसलें हैं उनका वर्गीकरण है, क्लासिफिकेशन है, उसके अलावा जितनी भी अनाज वाली फसलें हैं, दलहनी फसलें हैं, तिलहनी फसलें हैं, रेशे वाली फसलें हैं, चारे वाली फसलें हैं, उन सब की खेती के बारे में आपको पूरे का पूरा पढ़ना पड़ेगा। यानी आ, आ, जो production technology of crop production है वो आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा सभी क्रॉप्स की। इसमें क्रॉप दी हुई है, वो क्रॉप आप इस पीडीएफ में से देख सकते हैं। मैं आपको एक मोटा मोटा आइडिया देने जा रहा हूं। उसके अलावा फार्मिंग सिस्टम है, क्रॉपिंग सिस्टम है, क्रॉपिंग पैटर्न है, क्रॉप रोटेशन है, टिलेज यानी भू परिष्करण है, जीरो टिलेज है, उसके अलावा इरिगेशन है यानी सिंचाई है, उसके अलावा वीड है यानी खरपतवार है, उसके अलावा सिंचाई के साथ साथ ड्रेनेज जल निकास भी है, और उसके अलावा मैं बात करूं तो <clears throat> वीड में वीड कितने प्रकार के हैं, क्या उनका महत्व है, क्या नुकसान करते हैं, क्या फायदे करते हैं, हर्बिसाइड है, हर्बिसाइड का यूज कैसे करते हो, उसके अलावा मेट्रोलॉजी इन्होंने पूरी दे रखी है, वेदर एंड क्लाइमेट है वो पूरे का पूरा इन्होंने इसमें दे रखा है। जितने टॉपिक हमने ऊपर नाम लिए है उनके कोई भी करंट अपडेट है तो वहां से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट अपने बात करें यूनिट सेकंड में इन्होंने क्या दिया है। यूनिट सेकंड के अंदर इन्होंने agriculture इंजीनियरिंग दिया है, यानी कोई टूल कैसे बनता है, इंप्लीमेंट कैसे बनता है, उसका कच्चा माल क्या होता है, वो किस काम आता है, कुछ स्पेशली इन्होंने जो यंत्र है उनको उनके बारे में विशेष जानकारी के लिए बोला है ताकि उससे उन, वो क्वेश्चन पूछे जा सके ना। तो उसमें कल्टीवेटर है, हो है, हेरो है, ट्रैक्टर है, डस्टर है, स्प्रेयर है, उसके अलावा जो भी पंप आते हैं, सेंट्रीफ्यूगल पंप है और टरबाइन पंप है, इनसे क्वेश्चन आएंगे। यानी agriculture इंजीनियरिंग भी इन्होंने ठीक ठाक दे दी है। नेक्स्ट अपने ये इन्होंने कहा तो 12th लेवल है, लेकिन यहां मेरे को लगता है बीएससी लेवल जितना पूछ रहे हैं। नेक्स्ट है यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड के अंदर आपका हॉर्टिकल्चर आ जाएगा। हॉर्टिकल्चर में हॉर्टिकल्चर का जनरल इंट्रोडक्शन है, नर्सरी है, प्रोपोगेशन मेथड है, लेआउट ऑर्चार्ड लेआउट है, और उसके अलावा प्लानिंग ऑफ ऑर्चार्ड है यानी बाग लगाने की योजना है, रेखांकन की विधियां हैं, उसके अलावा अनफ्रूटफुलनेस का भी पार्ट है, फलों का वर्गीकरण भी है, फल वाली फसलें भी आएगी इसके अंदर, सब्जियों वाली फसलें भी आएगी, फूलों वाली फसलें भी आएगी। और इसके अलावा इन्होंने क्या है, तुड़ाई के बाद का प्रबंधन यानी पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट भी दे रखा है और स्टोरेज भी दे रखा है। लगभग हॉर्टिकल्चर इन्होंने क्या है कवर कर लिया है। नेक्स्ट यूनिट फोर्थ के अंदर इन्होंने क्या दे रखा है, यूनिट फोर्थ के अंदर कई सारे पार्ट दे रखे हैं। एक तो इन्होंने क्या है लगभग सॉइल दे रखी है, लगभग सॉइल दे रखी है यानी मृदा का सामान्य परिचय है, उसकी प्रोफाइल है, उसके अलावा रॉक्स एंड मिनरल्स है, और उसके अलावा इन्होंने भौतिक गुण दे रखे हैं, उसके अलावा समस्याग्रस्त मृदाएं हैं, उनका सुधार कैसे करना है। फिर उन्होंने प्लांट न्यूट्रिएंट्स दे रखा है, सारे के सारे प्लांट न्यूट्रिएंट्स का क्लासिफिकेशन है, उनके फंक्शन है, और उनकी डेफिशिएंसी है, उनकी कमी क्या है, फर्टिलाइजर उर्वरक दे रखे हैं, बायो फर्टिलाइजर दे रखे हैं, मैन्योर सारे के सारे दे रखे हैं, इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट भी इन्होंने दे रखा है। उसके अलावा इन्होंने कहा है कि जितनी भी फसलें हैं उनमें लगने वाले रोग, कीट, उनके बारे में जानकारी, उनका मैनेजमेंट और उसके अलावा उनका इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट यानी समन्वित या एकीकृत प्रबंधन है, वहां से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और उसके अलावा इन्होंने ये कहा है कि agriculture सेक्टर में जो करंट में गवर्नमेंट की स्कीमें चल रही है उनसे भी हम क्वेश्चन पूछ लेंगे। मतलब आप छोड़ोगे क्या, कुछ नहीं छोड़ने वाले हो। बीएससी लेवल का आपने सिलेबस दे दिया और योग्यता बारहवीं है इसकी। नेक्स्ट है यूनिट फाइव के अंदर। यूनिट फाइव के अंदर इन्होंने क्या दे रखा है, यूनिट फाइव के अंदर इन्होंने दे रखा है कि agriculture के जो सबसाइडरी एंटरप्राइजेज है यानी जो सहायक उद्यम है, सहायक उद्योग है, जैसे मैं बात करूं एपीकल्चर मधुमक्खी पालन है, उसके अलावा मैं बात करूं सेरिकल्चर यानी रेशम कीट का पालन है, रेशम उत्पादन है, उसके अलावा फिशरीज, फिशरीज का पार्ट इन्होंने नहीं दिया है, सॉरी फिशरीज नहीं दिया है। उसके अलावा इन्होंने दिया बायोपेस्टिसाइड कैसे तैयार करते हैं, और अगर आप कृषि से संबंधित कोई उद्यम स्टार्ट करते हो तो गवर्नमेंट उसके लिए कोई सब्सिडी या स्कीम दे रही है, वहां से भी हम क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलो बहुत बढ़िया, आपने कुछ छोड़ा नहीं। नेक्स्ट है यूनिट सिक्स। यूनिट सिक्स के अंदर पूरे का पूरा एनिमल हस्बेंड्री है यानी पशुपालन है। एनिमल हस्बेंड्री में पशुओं की सामान्य जानकारी, और उसमें इन्होंने हाँ यहां पर अपने पे कुछ दया दृष्टि ये दिखाई है कि इसने इन्होंने मेनली क्या किया है, गाय, भैंस और जो मुर्गी हैं उनको शामिल किया है, उनसे संबंधित ही मतलब उनके उत्पाद है, उनसे संबंधित ही उनके सह उत्पाद है, उनसे संबंधित ही उनका प्रबंधन है, उनसे संबंधित ही उनके रोग है, उनसे संबंधित ही उनके रोग का निवारण है, और उनसे संबंधित ही जो औषधियां हैं वो ही पूछी जाएगी, जैसे भेड़, बकरी और दूसरे पशु है वो नहीं पूछे जाने। चलो ये थोड़ा ठीक हुआ। नेक्स्ट अपने बात करें यूनिट सेवन। अच्छा यूनिट सेवन भी है, देखिए यूनिट सेवन के अंदर लगभग क्या है, प्लांट फिजियोलॉजी आ गया आपका, पादप कार्य की, इसमें बीज भी है, उसके अलावा बीज की जो सुसुप्त अवस्था है, सीड डोरमेंसी है, वो भी शामिल है। उसके अलावा यहाँ पे जो प्लांट की मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी है, वहां से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और उसके अलावा इन्होंने प्लांट ब्रीडिंग भी दे दी इसमें, self pollinated crop, cross pollinated के अंदर प्लांट ब्रीडिंग के कौन कौन से मेथड काम में लेते हैं, जिसमें आपको मोड ऑफ पॉलिनेशन भी ध्यान में रखना है। चलो ये तो छोटा है, कोई ज्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं है। मोड ऑफ रिप्रोडक्शन ये भी चलो छोटा है, कोई बड़ी बात नहीं है। इमास्कुलेशन चलो ठीक है, छोटा है। फ्लोरल बायोलॉजी ठीक है, लेकिन हाइब्रिडाइजेशन भी इन्होंने दिया है, उसके बारे में भी हमें क्या करना है, पढ़ना पड़ेगा। उसके अलावा साइटोलॉजी इन्होंने दे रखा है, चलो ठीक है, साइटोलॉजी तो हमारा क्या था, फर्स्ट पार्ट में भी था, तो इसमें भी है, तो हमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं होने वाली, सेम है। उसके अलावा मोलिकुलर बायोलॉजी में डीएनए, आरएनए, म्यूटेशन ये भी दे रखा है, चलो ये तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके अलावा फोटोसिंथेसिस ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण भी है, रेस्पिरेशन यानी श्वसन भी है। उसके अलावा C three plant, C four plant, CAM plants के बारे में भी, और उसके अलावा plant growth regulator, plant growth regulator तो पढ़ने ही पड़ते हैं क्योंकि क्रॉप में भी क्वेश्चन आ जाते हैं। हाँ, अब देखो यूनिट एट, इन्होंने स्टैटिक्स दी है, लेकिन चलो ठीक है, कम दी है, सिर्फ इंट्रोडक्शन है, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है और उसके अलावा सेंट्रल टेंडेंसी है। सेंट्रल टेंडेंसी में मीन, मोड, मीडियन और डिस्पर्सन दिया है। ये तो है जो agriculture वाले स्टूडेंट है ज्यादातर जो चुनते हैं। आप चुन तो कोई सा भी सकते हो, सेकंड वाला भी चुन सकते हो, लेकिन मैंने यहां पे बताया कि इसमें से आपके सत्तर क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब मान लो कोई स्टूडेंट ये पार्ट छोड़ता है, बोलता है ये तो बहुत लेंथी है, ये मैं नहीं करूंगा, दूसरा करूंगा, या कोई हाई स्टूडेंट साइंस ग्रुप का और वो चाहता है ये है, तो तब उसको क्या पढ़ना पड़ेगा? तब उसको पूरी बायोलॉजी पढ़नी पड़ेगी, पूरी केमिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी और पूरी फिजिक्स पढ़नी पड़ेगी और स्टैटिक्स पढ़नी पड़ेगी। इलेवन ट्वेल्थ में जितना बायोलॉजी था, जैसे यूनिट फर्स्ट में इन्होंने बायोडाइवर्सिटी, मतलब यूनिट फर्स्ट में इन्होंने पूरी बायोलॉजी दी है, जिसमें बायोडाइवर्सिटी है यानी जैव विविधता है, उससे जितने भी एस्पेक्ट है सारे पढ़ने पड़ेंगे आपको। Structural organisation in animal and plant, जो मॉर्फोलॉजी है वो आपसे पूछेंगे, प्लांट फिजियोलॉजी पूरा है, ह्यूमन फिजियोलॉजी पूरा है, रिप्रोडक्शन पूरा है, जेनेटिक है वो पूरा है, अनुवांशिकी पूरा है, इवोल्यूशन विकास है वो पूरा है, बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर है, बायोटेक्नोलॉजी पूरा है, इकोलॉजी और इन्वायरमेंट पूरा है। ये तो बायोलॉजी आ गया पूरा यूनिट फर्स्ट में। यूनिट सेकंड में केमिस्ट्री आ जाएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम है, classification of elements and periodicity in properties ये पूरा है, chemical bonding and molecular structure है, थर्मोडायनेमिक है, रिडक्स रिएक्शन है, सॉल्यूशन है, एस ब्लॉक एलिमेंट्स है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, हाइड्रोकार्बन्स है और उसके अलावा पॉलीमर्स भी है। हाइड्रोकार्बन्स के अलावा पॉलीमर्स भी है। अभी रुकिए, और कुछ भी है, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ भी है। जितने भी टॉपिक है इनसे कोई करंट के अपडेट है वो भी आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड के अंदर इन्होंने पूरे का पूरा फिजिक्स दे दिया, मेजरमेंट दे दिया, मोशन दे दिया, प्रॉपर्टी ऑफ मैटर दे दिया, थर्मोडायनेमिक दे दिया, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म दे दिया, वेव एंड ऑप्टिक्स दे दिया, मॉडर्न फिजिक्स दे दिया, और जो भी ये टॉपिक है इनसे कोई करंट अपडेट रिलेटेड है तो वो भी आपसे पूछा जा सकता है। अब उसके अलावा इन्होंने यूनिट फोर्थ भी बनाई है जिसके अंदर स्टेटिक्स है, स्टेटिक्स के अंदर बेस्ट जनरल है जिसके अंदर डेफिनेशन है, फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है और सेंट्रल टेंडेंसी है, यानी मीन, मोड, मीडिया और डिस्पर्शन है। तो ये पार्ट सेकंड वाला है, B का सेकंड है। पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड में से आप क्या है एक चुन सकते हैं जो आपको ठीक लगे। agriculture का स्टूडेंट तो भूल के भी इसको नहीं चुनेगा क्योंकि केमिस्ट्री और फिजिक्स उसके बस की बात नहीं है, तो जाहिर सी बात है वो नहीं चुनने वाला है। और जो हमारे यहां पर प्रिपरेशन करवाएंगे उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा एक बार और बता देता हूं। हम पार्ट फर्स्ट तो पूरे का पूरा करवाएंगे जिससे तीस क्वेश्चन आने हैं, जिससे तीस क्वेश्चन आने हैं वो तो पूरे का पूरा करवाएंगे, जिससे सत्तर आने हैं B वाले में, B वाले में दो सेक्शन है, उनमें से कोई सा भी एक चुनना है। तो हम agriculture वाला करवाएंगे जो मैंने हम पहले बताया था। तो उसी के स्टूडेंट है वो ही कॉन्टेक्ट करें, वो ही इसके लिए इनरोल हो। और ये जो मैंने आपको पीडीएफ बताई है पूरी की पूरी, ये पीडीएफ आपको online agriculture Telegram पे मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और इससे पहला वीडियो जो इससे संबंधित जानकारी दी हुई थी, कितनी पोस्टें हैं, कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ये सब आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। तो स्टूडेंट, आप अपनी तैयारी को दुरुस्त करें, अच्छी करें और तैयारी में जुट जाएं और आप इस एग्जाम को क्रैक करके अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो ठीक है, आपका पकड़ अच्छा है सब्जेक्ट में, कोई दिक्कत नहीं है, सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। और अगर आपको जरूरत है कोचिंग ज्वाइन करने की तो आपका मोस्ट वेलकम है। और मैंने आपको नीचे नंबर बता दिए हैं, इन पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। और हमारी जो क्लासेज है वो पाँच फेब से स्टार्ट होने वाली है। Thank you.